अगली खबर आ रही है इंदौर से, जहां एरोड्रम इलाके में महिला की गला रेत कर हत्या के मामले में पुलिस ने 30 से ज्यादा लोगों से पूछताछ की है, मगर कोई ठोस सुराग हाथ नहीं लगा। पुलिस अब टिफिन सेंटर के अलावा अन्य बिंदुओं पर भी जांच कर रही है। पुलिस के सामने एक चुनौती, इलाके में सीसीटीवी कैमरे ना होना भी बना है। रविवार दोपहर विद्या पैलेस की एक बिल्डिंग में वंदना पति राहुल रघुवंशी निवासी नंदानगर क्षेत्र की खून से सनी लाश की सूचना पुलिस को मिली। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची, जहां महिला का शव पड़ा था और आसपास खून फैला हुआ था। पुलिस ने जांच की तो पता चला कि गला रेता गया है, उसके शरीर पर संघर्ष के निशान भी मिले हैं। साथ ही ये भी पता चला है कि महिला कुछ दिन पहले ही यहाँ किराए से रहने आई थी। उसके साथ दो सहेलियों के वहां रहने की भी जानकारी मिली है। फिर पुलिस ने उसके पति से चर्चा की, जिसमें पुलिस को ये पता चला कि वह अपनी पति को टिफिन सेंटर पर काम करने का बोलकर जाती थी, मगर पति ने उसके काम की कोई जानकारी नहीं निकाली। घटना के बाद पुलिस ने मर्ग कायम किया और अपनी जांच को आगे बढ़ाया। सोमवार को महिला के शव का पोस्टमार्टम कराया गया। पुलिस को पूछताछ में ये भी पता चला कि वह हर दिन घर से 12 बजे के लगभग निकल जाती थी और शाम को 6 बजे के आसपास आती थी, मगर पति रात करीब 10 बजे तक घर आता था। जांच में ये भी सामने आया कि वंदना की शादी पहले भोपाल में हुई थी। 2014 में उसका तलाक हो चुका था, फिर वह इंदौर आ गई थी और यहीं उसने राहुल से दूसरी शादी की। ससुराल में वंदना की ठीक से बात नहीं के होने के कारण वह पास ही में किराए के घर में रहने लगी। पुलिस और एफएसएल की टीम ने घटनास्थल की जांच की तो सामने आया कि वंदना के गले पर दो से तीन बार मिले। उसके चेहरे, आंख और जमीन पर मिर्ची का पाउडर भी था। इससे आशंका जताई जा रही है कि वंदना की आंखों में पहले मिर्ची डाली गई, उसके बाद इस घटना को अंजाम दिया। टीआई संजय शुक्ला के मुताबिक इस मामले में वंदना के घर के आसपास के लोगों से, उसे जानने वालों से, संदिग्धों से, ऐसे करीब 30 से 35 लोगों से पूछताछ की जा चुकी है। इसमें एक खास बात पुलिस को पता चली है। जैसा कि बताया जा रहा है कि महिला टिफिन सेंटर चलाती थी, मगर जब पुलिस ने किचन की जांच की तो वहां ऐसा कुछ नहीं मिला कि स्पष्ट हो सके कि महिला टिफिन सेंटर चलाती हो। किचन में सामान्य ही किराना सामान था, जबकि टिफिन सेंटर चलाने वालों के यहाँ किराना ज्यादा मात्रा में रहता है। टीआई के मुताबिक जांच में जो बिंदु सामने आ रहे हैं उससे प्रतीत नहीं हो रहा है कि महिला टिफिन सेंटर संचालित करती होगी। पुलिस महिला के दूसरी गतिविधियों में काफी वक्त से लिप्त होने की संभावना जता रही है। इस बिंदु पर भी पुलिस जांच कर रही है। हालांकि क्षेत्र में सीसीटीवी कैमरे नहीं होने से भी पुलिस की परेशानी बढ़ गई है। हालांकि घटनाक्रम को देखकर पुलिस अंदेशा लगा रही है कि किसी परिचित ने ही महिला की गला रेत कर हत्या की है। इस मामले में फिलहाल पड़ताल जारी है। इंदौर के एरोड्रम इलाके में रविवार दोपहर एक बिल्डिंग के फ्लैट के कमरे में एक महिला की खून से सनी लाश मिली थी। सूचना के बाद पुलिस मौके पर पहुंची। महिला की शिनाख्त वंदना रघुवंशी के रूप में हुई, जो तीन दिन पहले अपने दूसरे पति को बिना बताए यहां किराए से रहने आई थी।
महिला नंदा नगर में भी रहती थी, वहीं पति को टिफिन सेंटर में काम करने का कहकर निकलती थी। फिलहाल अब पूरे मामले में पुलिस की टीमें जांच में जुटी हैं।